क्या है कि अफ्रीका में ही है शायद, जो इंडिया में भी है, कि ओरल कल्चर है ना, ये ये लिपि नहीं है, इसका लिखा हुआ कहीं पे नहीं है कहानी एक तरीके से, ये सब ओरल ओरल culture से।
हाँ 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 मतलब ये it's it's हम लोग जानपद बोलते हैं कन्नड़ा में।
हाँ जी।
सो uh, मतलब इसलिए मैं कांतारा ಒಂದು ದಂತಕಥೆ लेजेंड वो जो कैप्शन दिया था, क्योंकि जनरेशन टू जनरेशन ऐसा हम फोकलोर जो स्टोरीज है और दैव का है ना, तो हज़ारों दैव है हमारे जो कोस्टल कर्नाटका में हम मानते हैं ना।
हम्म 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 या या हम्म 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 हाँ जी हाँ जी।
सो, उसमें हर दैव के पीछे बहुत सारे स्टोरीज है, मतलब बहुत सारे पर्सपेक्टिव से भी है।
ओ हाँ।
सो, वो पाड़दना बोलते हैं तुलु में, वो गाना जैसा वो कहानियाँ बता बता के next generation to next generation वो शिफ्ट होते ही जा रहे हैं।
या
मतलब वो नए जनरेशन को, बच्चे लोग को एक सीनियर लोग जो ऐसा पाड़दना में वो सिखा के वो बता के वो ऐसा एक कहानियाँ, वही एक आइडिया था पूरे kantara का जो
हाँ। आपको किसने सुनाया ये पाड़गाना?
पाड़दना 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 हमको, मैं वो I belongs to that coastal Karnataka.
पाड़दाना, हाँ। या या
So मुझे वो बहुत बचपन से ये सब सुन के आ रहा हूँ मैं।
हाँ,
सो, हम लोग मानते हैं और हम ये रिचुअल करते हैं, ये भगवान को हम हाँ पूछते हैं हम लोग।
करेक्ट, पूछते हैं। वाह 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 वाह। तो ये आइडिया आप बता रहे थे, कहाँ से आया फिर आइडिया? ये तो आपने कई जगहों पर आंसर भी किया है वैसे, बट अब हम हमें भी बता दो।
हाँ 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 मतलब kantara सेकेंड लॉकडाउन में मैं गांव में था, उस समय एक आ, हम लोग दोस्त बात करते थे।
ठीक है।
उस समय आ, वो तो तीस साल पहले मेरा दोस्त का एक दोस्त का आ, बाप का एक एग्रीकल्चर लैंड के ऊपर एक इशू हुआ था, वो फॉरेस्ट ऑफिसर और वो एक एग्रीकल्चरिस्ट के बीच में वो एक इंसिडेंट शुरू किया था मैं, मतलब ये इंटरेस्टिंग लग रहा था करके।
हम्म ओके। हाँ हाँ, करेक्ट.
उसके बाद समझ में आया कि ये सिर्फ इन दोनों का ईगो नहीं है, it's it's हाँ deeper and larger thing and it's मैं अभी एक एग्रीकल्चर के लैंड के ऊपर मैं एक कहानी बता रहा हूँ and same time I felt that इन दोनों दो रिप्रेजेंटेशन है, एक ह्यूमन और नेचर का।
Hmm deeper larger thing. हम्म हाँ,
सो, और एक लेयर, ऐसा मैं हर बार राइटिंग के प्रोसेस में ज़्यादा से ज़्यादा लेयर्स लेके आने के लिए ट्राई करता हूँ।
सही बात है।
सो, uh, उधर मुझे क्या है कि पूरे देश हमारा ये कृषि के ऊपर है।
हम्म जी।
So that is why our way of life, our tradition, our culture सब कुछ ऐसा है।
yes. हाँ, कृषि उद्यान पे ही है निर्भर।
हाँ, सो, मैं सोचा कि अच्छा ये अभी आ, ये एग्रीकल्चर लैंड के बारे में, लैंड के ऊपर एक कहानी बता रहा हूँ, तो उधर कंबड़ा, हमारा जो बुल रेस कहते हैं ना, इधर कंबड़ा बोलते हैं हम लोग।
हम्म यस यस।
<clears throat> सो, उसके बाद दैवकोला, ये सब पूरा उसमें जुड़ा हुआ है।
हम्म। करेक्ट।
सो, एक दैव का कॉन्सेप्ट लेके आया तो उधर समझ में आ रहा है कि ये दैव एक एक सोसाइटी में एक इक्वालिटी के रूप में, मतलब सब लोग को इक्वली ट्रीट करने का जो ये है ना तरीका रहता है ना, वो ऐसा रहता है।
हाँ हाँ जी, हाँ
मतलब वो उधर ऊपर नीचे अपर कम्युनिटी लोअर कम्युनिटी का ये नहीं रहता है।
हाँ,
एक बार दैव आने के बाद सब लोग दैव के आगे इक्वल है, इक्वल है।
सामने इक्वल है। Correct correct.
वो वो और एक बात है कि ये दैव हम मानते हैं कि ये मनुष्य और प्रकृति का बीच में जो ब्रिज जैसा है, ये आइडिया लेके आने का जो,
हाँ जी, हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग आइडिया था। तो आ, ये जो आप आ, हमारे किशोर गारू हैं, वो तो बॉलीवुड उनको जानता है as the antagonist of She.
हाँ हाँ She हाँ हाँ हाँ
ये तो he is also done a very like his demeanour in the whole film, you it's like मतलब हमने विलन देखे हैं, उन्हें विलन दिखना होता था।
ये <laughs> हाँ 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 हाँ
इवन अच्युत कुमार गारू, उन्हें भी he you know he is shady, but you don't you can't tell until the last half an hour.
हाँ
इससे मैं नहीं बताऊंगा पिक्चर के बारे में, बट ये और प्रमोद शेट्टी के बारे में भी आप बात कर लीजिएगा, क्योंकि ये तो अच्युत कुमार गारू और प्रमोद शेट्टी तो आपकी काफी फिल्मों में दिखते ही हैं। गरुड़ा गमना में भी थे, I think bell bottom में भी दोनों थे।
बेल बॉटम में दोनों थे।
हाँ वही तो, तो ये ये बातें हम करेंगे, but you can start with Kishore garu first.
हाँ हाँ Kishore sir is an wonderful actor.
Yeah yeah yeah
So पहले मैं एक मुरली का जो कैरेक्टर लिखा था उस समय उस समय हाँ हाँ वो किशोर सर को मन में रख के ही हम लोग डेवलप किए थे।
आपको पता था? क्या बात है।
और एक बात है कि इस फिल्म में आपको हीरो विलन जैसा नहीं मिलेगा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रे शेड का जो कैरेक्टर्स मिलता है।
हाँ, ग्रे,
सो, <clears throat> वो एक आइडिया था, मतलब किशोर सर का जो दो फेसेस है, he will look like hero and he will look like villain.
या या
So हम लोग उधर जोक मारते थे कि ये ही लुक लाइक थोड़ा वेट लॉस किया हुआ रॉक जैसा।
आ, सब लोग Dwayne Johnson, mini Dwayne Johnson बोलते हैं उनको, हमारे इधर भी।
<laughs> सो सो ऐसा एक लुक था।
हाँ,
सो, और एक शिवा जैसा इक्वल कैरेक्टर है फिल्म में, जो ऐसा एक परफॉर्मर चाहिए था।
हम्म हम्म हम्म
और किशोर सर का कैपेसिटी, मतलब मैं उससे उसके साथ काम भी किया था पहले उलिदवर करना थे रक्षित का डायरेक्शन में मैं एसोसिएट था, उस उधर किशोर सर एक एक चैप्टर में लीड थे।
जी, या या हाँ हाँ,
सो, बहुत अच्छा इंसान है और बहुत पॉजिटिव आदमी है वो।
अच्छा,
तो उनके साथ काम करने का बहुत खुशी होता है।
हाँ,
सो, इसलिए हम लोग कास्ट किए। उसके बाद सर आने के बाद तो कैरेक्टर तो अलग लेवल पे चल गए।
अलग लेवल पे चला गया। तो ये भी मैंने रियलाइज किया कि हमारा और South Indian cinema, I have grown up in the South, मैं हैदराबाद में पला बड़ा हूँ, अपना सिनेमा में बहुत वर्बोस रहता है काफी कहानी, मतलब even in Kantara there is a lot of visual, like you see the setting, but it is very very verbose, मतलब काफी लाइक सबटाइटल भी बहुत फास्ट है जब हमने हिंदी में देखी थी।
हाँ हाँ correct correct हाँ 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 हाँ
तो ये वर्बोस रखने का क्या रीजन, क्योंकि आपके पास इतना मटेरियल है और आपको कहानी बतानी है, is that why it was?
मतलब बहुत सारे लेयर्स होने के बाद आपको विजुअली कुछ बताना चाहिए।
हम्म हाँ
So specially that Sundara, that outsider, वो नए नए शादी करके आया था, वो वो एक धनी का जो uh, मतलब वो वो uh, धनी को क्या बोलते हैं आप इधर, अच्युत कुमार का कैरेक्टर उसको,
hmm हाँ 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 जी हाँ, the M P M L A types.
हाँ मतलब एक
नहीं, Achyut Kumar is yeah he is a yeah local local boss
is a boss boss का, हाँ जो हम लोग धनी कहते हैं।
जी,
<laughs> तो हिंदी में वर्ड नहीं मिल रहे मुझे, सो मे बी सो उसका जो घर के अंदर जो वो देखने के लिए आएगा तो उधर वो, वो उन लोगों को वो लोग मारते हैं उसको।
पंचायत राज हो गया वो एक तरीके से या हाँ हाँ। हम्म
ऐसा कुछ सीक्वेंसेस हम ज़्यादा डायलॉग से नहीं बताते, विजुअली कन्वे करने का ये।
हाँ, that was very well done.
हाँ, एंड जो अम्मा का मतलब दो जो धनी का अच्युत कुमार का जो वाइफ का कैरेक्टर है उनका और शिवा का जो रिलेशनशिप, वो लोग ज़्यादा बात नहीं करते।
हाँ हाँ हम्म
एंड वो अच्युत कुमार का वाइफ का कुछ डायलॉग भी नहीं है, एक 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 डायलॉग आता है, लेकिन जो इमोशनली कनेक्टेड है वो ये माँ और बेटा का जो एक है।
हाँ हाँ, she even looks at him very differently.
या सो उसके बाद तो मेरा माँ और शिवा का माँ जो है कमला का कमला का और अच्युत कुमार का जो वाइफ का जो कैरेक्टर के बीच में सिर्फ दो शॉट रखते हैं हम लोग, look exchange.
Hmm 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 that's it.
So and and in terms of screen play उधर अच्युत कुमार और एक लेजेंड बताते हैं उनका जो बच्चा को, सो, वो it's like a
हाँ हाँ, story inside a story
या सो वो पर्सपेक्टिव, मतलब ये लेजेंड जा रहा है, सो नेक्स्ट जनरेशन जा रहा है।
जी हाँ
सो, हमको क्या लेजेंड मिला है, मेरा बाप क्या करते थे, मतलब शिवा का बाप क्या करता था, गांव में क्या कहानी है, दो दैव के बारे में क्या कहानी है।
हाँ
सो, लेकिन ये अच्युत कुमार का जो पर्सपेक्टिव से, मतलब ये देवेंद्र सुत्तूर बोलते हैं, उनका पर्सपेक्टिव से दूसरे एक कहानी उन उनका जो बच्चे को वो फीड कर रहा है वो, या that's
हम्म हम्म correct, and he will take that ahead. Very interesting right? But आपने अपने गांव में शूट किया ये, है ना?
पूरे पिक्चर मेरे गांव में शूट किया। हाँ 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 ये मतलब पूरे एक साल था मैं उधर, प्री प्रोडक्शन और कहानी लिखा उधर मेरा घर में, और खास पूरे के पूरे विजुअलाइज में मेरा गांव में ही किया था।
हाँ, तो छह महीना आपने सेट बनाया उधर, ठीक है जी जी हाँ,
और बहुत साल से मैं फिल्म इंडस्ट्री आया, almost two thousand four end, उससे भी पाँच पाँच छः साल पहले से ही मेरा इंटरेस्ट था ओके फिल्म में जाना है।
correct जी।
और पी यू में था मैं उस समय तो बहुत सारा कहानियाँ आते था, तो तो उस, वो मेरा गांव को एक कहानी में मैं लेके आके इधर शूट करना है वो सोच था, ठीक है।
हम्म
इसके बाद में ये कहानी मिला, हाँ <laughs> नहीं ये कहानी ऐसा मिला मुझे, ये मिलने के बाद वो मतलब एक साल पहले, मतलब अप्रैल ट्वेंटी सेवेंथ ये आइडिया मिला था मुझे, ये क्रैक किया था।
और आपने फुलफिल कर दिया, बकेट लिस्ट टिक ऑफ जी। हम्म। आपको डेट याद है?
हाँ, सो चार महीने में हम लोग पैरेलली डायलॉग वर्जन ख़त्म किए, दो तीन ड्राफ्ट लिखा है पैरेलली, पूरे गांव का जो सेट पर लगा है, प्री प्रोडक्शन और कास्टिंग, ऑडिशंस एंड वर्कशॉप्स, तीन महीने वर्कशॉप किए हम लोग ने।
ओके। ओ वाओ। हाँ
सो सो ये पूरे उसके साथ ही मेरा भी प्रिपरेशन होना चाहिए था।
हाँ,
मतलब ये कंबड़ा को जो वो बुल रेस है, पहले नहीं किया था मैं, मेरा मेरा घर वाले नहीं वो ट्रेडिशन करके आ रहा है बहुत साल से, लेकिन मैं किया कभी ट्राई नहीं किया था।
करेक्ट। हाँ, ओके. So the way you have done Kambala, it's stupendous sir.
हाँ
मतलब मुझे पता है और भी कई कहानियां हैं, जैसे बैंगलोर में पहली बार I think dragon आया है, फैंटम, कौन सा मंगवाया था आपने कैमरा?
ना, हम लोग ये रैप्टर पहली, रेड रैप्टर पहली बार आया था, जो पहला कैमरा था इंडिया में, पहला कैमरा था रैप्टर।
रेड रैप्टर, जो आज तक कभी नहीं आया था बैंगलोर में। हाँ, इंडिया में पहला आया रैप्टर, क्योंकि स्लो मोशन शूट करना है आपको।
हाँ यार, वो स्लो मोशन शूट करना था और ये फैंटम भी थे, उसके बाद साथ ही हमारा अलेक्सा एल एफ भी थे।
हाँ, कितने कैमरे पे शूट किया आपने?
वो कमरा सीक्वेंस में तीन कैमरे थे।
तीन कैमरा थे। ओ शिफ्ट,
हाँ, वो भी एक कांड हुआ था। मतलब ये रैप्टर हम लोग cable cam main shots cable cam में प्लान किए थे, क्योंकि ये स्ट्राइट मतलब इतने जैसा है वो, मतलब वो खेत हमारे घर का ही है।
ठीक है। हाँ, क्रिकेट क्रिकेट ग्राउंड जैसा है वो। हाँ क्या?
<laughs> ठीक है, सो वो मेन बैक शॉट लिए हम लोग पहली पहली बार जो वो फिल्म में है, वो मैं मैं और वो बुल्स को वो पास करके जाता है कैमरा, वो एक शॉट था, बैक शॉट लिए।
<laughs> ठीक है ठीक है। हम्म हम्म, ठीक है ठीक है।
मैंने अरविंद को, हमारा D O P अरविंद को बोला यार अभी मगा मगा बोलते हैं हम लोग, मतलब मतलब छोटा, हाँ मतलब बंटा नहीं, एक भाई, छोटा भाई जैसा, भाई जैसा।
डी ओ पी जी। हाँ हाँ, लाइक बंटा है मगा। हाँ भाई भाई, हाँ हाँ,
तो वो बहुत असिस्टेंट डायरेक्टर का काम करता था उस समय से मुझे जानते हूँ मैं।
जानते हो। कंटिन्यू।
तो अरविंद को बोला मैं मगा ये फ्रंटल ले लेते, तो बोला नहीं हम लोग पहले बैक शॉट लेते, ठीक है क्या फर्क पड़ता है।
हम्म।
तो ऐसा ही तो हम लोग पूरे दिन का प्लान था बफेलो रेस का शूट करने का, दूसरे दूसरे एंगल में बैक शॉट लिया।
हाँ जी।
उसके बाद मैं वो वो बफेलो को पूरा टर्न करके सीधा आके मार पे रखा, और मेरा दोस्त लोग भी थे वो हेल्प कर रहे थे।
हम्म।
नेक्स्ट शॉट लेना है तो लेके आ रहा था, तो ठीक है बफेलो से उन पानी गिनी डाल के थोड़ा मतलब ज़्यादा हाँ हाँ ये कर रहे थे।
फ्रेश फ्रेश क्या?
फ्रंटल के लिए हम लोग इधर दूसरे कैमरा जो ट्रैक में और एक एक कैमरा था, फ्रंटल जूम में एक था, और एक केबल कैम में भी एक शॉट लेते कर।
हाँ, ओके। हाँ,
ये लोग जो कैब केबल कैम ऑपरेट करने के लिए लोग आए ना, वो ऑपरेटर्स को क्या करते हैं, हर लोकेशन पे वो लोग फ़ोन पे वीडियो करके सोशल मीडिया पे डालते हैं। हम लोग हाँ, उन लोगों का पी आर है।
ओ डैम। हाँ हाँ हाँ, करेक्ट।
<laughs> हम लोग ऐसा फिल्म में काम कर रहे करके, इसलिए घुमा के ऐसा एक रन किया केबल कैम में, कैमरा जा रहा है जा रहा है, वो एक स्ट्रीट लाइट है ना, वो मतलब सिग्नल से आगे, हाँ सीधा गया, हम लोग देख रहे केबल कैम जो छोड़ के बाहर गिर गया कैमरा, ठीक है,
हाँ हाँ जी हाँ, तो दो सौ मीटर दूर की बात। अरे बाप रे, कैसे ऐसे?
मतलब सीधा वो cable मतलब just left बाहर जाके गिर गया कैमरा, बच गया क्योंकि जो जो पानी था उसके नहीं गिरा, गिरा तो camera.
It just left, उसमें गिरा, Camera would have gone. हाँ
सो देख रहे थे, वो मेरा ही एक पर्सनल गिम्बल था, वो गया <laughs> उसके साथ कैमरा का भी लेंस और थोड़ा डैमेज हो गया।
ओके। ओ डैम, ओ वाह वाह वाह,
वो भी हमारा दोस्त था बेचारा, सिर्फ एक शॉट लिए हम लोगों ने, उससे पहले हम लोग ट्रैक का कुछ लिए थे, ठीक है, वो कैमरा में, बाद में वो उधर ही रिपेयर करके थोड़ा एडजस्ट करके पूरे शूट ख़त्म किए।
कुछ कुछ मिला होगा। हाँ हाँ
सो, लेकिन केबल कैम यूज़ नहीं कर सकते थे। सो, ऐसा बहुत सारा सीक्वेंसेस, वो इंटरवल ब्लॉक का जो ट्री फॉलिंग सीक्वेंस है वो भी, मतलब वो ट्री पूरे सेट लगाए हम लोगों ने।
हाँ जी जी
वो मेरा ही एक प्राइवेट फॉरेस्ट था, उस, उसके अंदर हम लोग सेट लगाए।
ठीक है।
It's somewhere around eight hundred kilos of weight.
Yeah, because it's a massive tree, it's illegal to cut it, so you have to show that.
यहाँ मतलब अंदर पूरा, हाँ हाँ अंदर पूरा आयरन स्ट्रक्चर था।
Oh wow, हाँ
सो धरणी गंगेपुत्रा बोल के हमारा आर्ट डायरेक्टर बहुत अच्छा किया था।
हम्म हम्म हम्म
सो, <laughs> वो भी ऐसा ही है, वो क्रेन लेके आके बहुत सर्कस था वो।
हम्म।
<laughs>
सब अपना अपना मजा ले रहे हैं आपके साथ।
हाँ मतलब ये सब हम लोग पूछते हैं ना कि क्या चैलेंजेस था, क्या डिफिकल्टीज था, उस समय सोचा नहीं हम लोग, ज़्यादा सोचा तो हम लोग शूट नहीं कर सकते थे।
हाँ हाँ करेक्ट, सही बात है। हाँ
सो, और एक साल चाहिए <laughs> ख़त्म करने के लिए, लेकिन हम लोग ये नहीं, ये करना है तो करना है, ऐसा गए।
हाँ सही बात है।
और पूरे team specially Arvind Kashyap is is a backbone, क्योंकि मैं डायरेक्शन एक्टिंग दोनों करना है और पूरे के पूरे फिल्म में एक्शन सीक्वेंस ऐसा है किधर भी हम लोग डूप यूज़ नहीं किए।
ओके
सो, अभी सोचा तो हम लोग फिल्म मेकिंग नहीं किए, वॉर जैसे किए <laughs> क्योंकि हाँ night sequence more than sixty percent हम लोग रात शूट किए।
हाँ हाँ, ऐसा लगता है आपको। वो बहुत ही अरविंद जी को ये सैल्यूट है सर, क्योंकि नाइट लाइट करना ना हलवा है नहीं है।
हाँ हाँ वो भी वो भी मतलब इतना बड़ा स्ट्रेच, वो उधर आयरन स्ट्रक्चर दिख रहा है ना आपको, इतने इतने दूर लंबे लंबे लाइट सब जगह दस पंद्रह रोस्ट्रम लगा के पूरे सौ फीट का।
हाँ बाप रे बाप।
<laughs> पहली बार बजट मिला ना।
तो आप लोगों को आप लोगों को रेफरेंस दे रहा हूं मैं, यहाँ से पाँच सौ मीटर दूर की बात हो रही है।
<coughs>
Rostrum is basically something that can mount a light two floors high, और फोर के एट के लगते हैं ताकि रात पूरी लिट हो।
हाँ
और फिर आपने कितना धुआं जलाया होगा टू मेक it.
हाँ <laughs> और यार एक एक शेड्यूल एक शेड्यूल में आर्ट डिपार्टमेंट का जो सेट बॉयज आते थे, अगले शेड्यूल में वो भाग जाते थे।
लोबान, हाँ,
मतलब फॉरेस्ट के अंदर रात और उसके साथ ही ये ओ बहुत मतलब स्नेक्स है।
मच्छर कीड़े
मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ा क्योंकि मैं बचपन से वो फॉरेस्ट के अंदर पूरा देख के आया था, मुझे कुछ नहीं लग रहा था।
जिए हो आप, हाँ,
तो ये लोगों को तो इतने डरते थे लोग बेचारे, हाँ <laughs> बेचारे।
शहरी लोग हैं ना ये तो सारे, हाँ,
तो हाँ हाँ
बट अलग फन रहा होगा। ओ वाह, आपका एंट्री शॉट है ना सर वो तो, मतलब it has to be सीटी मारने जैसा, हम लोग तो चिल्ला रहे थे।
हाँ <laughs> नहीं, उसके साथ ही क्या है ना, वो शिवा शिवा का रेज क्या है, वो कितना रफ एंड टफ है।
हम्म हम्म
आ, ये ये कंबड़ा में ये कर रहा है जो ऐसा एक जानवर को वो भगा रहा है, तो वो कैरेक्टर डेफिनेशन भी है उधर।
ओके, हाँ,
सो इसलिए हमको बहुत अच्छी तरीके से वो शूट करना था।
सही बात है। You were you are also I think हमारे हमने रश्मिका के साथ किया था, and Rishab and you all are credited for bringing her into this the world of our industry. तो हमारे कमेंट्स में काफी लोग टेंस थे कि आप लोगों का नाम नहीं लिया उसने। तो ऐसा होता है कि you have your artist to come out of the industry, go and become popular and then forget where they came from. ऐसा कुछ आपने एक्सपीरियंस किया किसी और के साथ?
We don't mind.
हाँ
बहुत सारे आर्टिस्ट को हम लोग लेके आए और हमको बहुत सारे डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स आर्टिस्ट अपॉर्चुनिटी दिया है।
जी, दे जी,
सो, वैसा ही एक लिस्ट में रहेंगे, तो आगे कुछ नहीं बोलते हैं।
या हाँ जी, हाँ, फेयर इनफ। सेकंड थिंग, आप कहीं ना कहीं आपका कैरेक्टर थोड़ा बहुत टिम्बर ट्रेड या ऐसा वुड का कुछ काम करता हुआ दिख रहा है, and Pushpa which is also very big film from the south has timber in its core.
हम्म हाँ,
तो क्या ऐसा आपने कभी सोचा क्रॉसओवर कर सकते हो, you can make a universe of the South Indian films?
नहीं वैसा नहीं है।
हाँ
लोग पहले आ, मेरा टीजर आया के के जी एफ टू का थिएट्रिकल रिलीज के समय, हम लोग थिएटर रिलीज किए है टीजर।
जी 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 जी, ठीक है,
उस समय कुछ लोग बोलते थे कि ये पुष्पा जैसा शेड जैसा शेड आ रहा है करके।
जैसा है, Okay okay,
मैं बोला उन लोगों को ये पुष्पा नहीं है, ये सौगंधी का पुष्पा है करके। <laughs> ठीक है। सो, उससे पहले आ, मैं बाद में बोला नहीं, क्योंकि अभी जो फॉरेस्ट के बारे में, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यार, ये टिम्बर, ये सब यूनिवर्स कन्नड़ा का एक फिल्म था आ, वो गंधद गुड़ी, डॉक्टर राजकुमार थे और डॉक्टर विष्णुवर्धन थे, दो लेजेंड्स।
यस, हम्म हम्म ओके,
विष्णु सर का जो इनिशियल डेज था वो वो एक बहुत आ, मतलब एक लेजेंडरी फिल्म है और एक पाथ ब्रेकिंग भी थे, क्योंकि वो फिल्म देख के बहुत सारे लोग उस समय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ज्वाइन हुए थे, फॉरेस्टर बन गए थे।
हम्म हम्म हाँ, ओके
वो एक इंस्पिरेशनल फिल्म था।
ओके,
सो, इसलिए मैं वो लोग कंपेयर करने समय में मैं वो बोल रहा था कि यार उससे पहले ये गंधद गुड़ी आए हैं, <laughs> सो वो देखो करके।
<laughs> हाँ, तो is that not inspired from that then?
हाँ
But आपने जो ऐसा थोड़ा हुक छोड़ा एंड में फॉर kantara टू,
वो देखते हैं, मतलब kantara इतना एक बड़ा हिट होगा तो ये पैन इंडिया खुद बन गया है। मतलब हमारा प्लान भी नहीं था, वो फिल्म का प्लान है।
हाँ करेक्ट,
<clears throat> हम सिर्फ वो फिल्म के पीछे जा रहे हैं, देखते हैं और किधर किधर जाएगा ये करके।
यस। और किरिक पार्टी टू का भी कुछ बातचीत हो रहा है, ऐसा अफवाह उड़ा है?
वो भी ये है मन में रक्षित और मेरा मन में मेरा हमारा पूरे टीम का।
हाँ जी
<clears throat> देखते
हाँ, ऐसा। और और आप हमको नहीं बता रहे हो, बस इतना ही, that's it, teaser.
<laughs> अभी क्या है ना, Plan पूरा चेंज हो गया kantara के बाद।
हाँ
<laughs> अभी ब्लैंक हो गया मैं।
करेक्ट,
मतलब ये इतना लोग इतना प्यार दिया और सपोर्ट किया और फिल्म को इतना बड़ा हिट कर दिया।
जी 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 जी,
सो पूरे क्रेडिट हम ऑडियंस को देते हैं, क्योंकि कन्नड़ा ऑडियंस जो वर्ड ऑफ माउथ ऐसा एक वाइल्ड फायर जैसा स्प्रेड किया, उसके बाद दूसरे लैंग्वेज से हमको आ, मतलब ऑफर्स और डिमांड आने चालू किया।
या हम्म
दो हफ्ते से हम लोग डब करके रिलीज किया है और इधर भी <laughs> हाँ, मतलब टाइम नहीं मिला।
आपने दो हफ्ते के अंदर डब कर दी, क्या बात कर रहे हो? अरे वाह
तो अनिल तदानी जी ऑनबोर्ड आए और वो, वो उन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन का डिस्कशन हुआ होम्बाले से।
जी,
सो तुरंत हमको ज़्यादा टाइम नहीं था, मतलब वो इधर कन्नड़ा में रिलीज़ हुआ, दो हफ्ते के अंदर उधर भी रिलीज़ करना है हिंदी में।
हाँ। हम्म हम्म हम्म
सो इधर आने के बाद कन्नड़ा ही बहुत बड़ा हिट था इधर, मतलब दस शोज था पहले, उसके बाद दो दिन छोड़ के मतलब second day it was one twenty shows housefull Kannada, Kannada Bombay में, सिर्फ बॉम्बे में बोल रहा हूँ।
अरे वाह, ओ wow, oh wow, ओ वाओ,
सो इसलिए हम लोग बाद में तुरंत हिंदी में डब करके आए। और उसके उसके बाद जो हिंदी में आया, जो लोग ओरिजिनल हिंदी फिल्म जैसा आ, देखा था, हाँ हाँ देखा, और जो ट्रेडिशन जो कल्चर हम लोग दिखाए उसके बारे में बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं, तो वो वो बहुत अच्छा लगता है।
बहुत जल्दी किया आप लोगों ने डब, ट्रीटमेंट हो गया उसका। हाँ करेक्ट। तो जब बजट मिला तो एज अ डायरेक्टर कभी कभी ऐसा लगता है कि बजट ऊपर जा रहा है, we are losing money और ओवर बजट हो रहा है, तो टेंशन होता है क्या,
हाँ होता है, वो ये kantara में हुआ था।
है ना? वही तो।
दो कितना बजट हम लोगों ने प्लान किया था, वो एक बेसिक स्टोरी का जो स्ट्रक्चर था उस समय किए थे।
हम्म जी
बाद में मैं एक बाउंड स्क्रिप्ट प्रोड्यूसर को और प्रोडक्शन टीम को मैं नरेशन दिए, मैं और मेरा सारे राइटर्स टीम।
हम्म
उसके बाद हम लोग बैठ के बजट के बारे में डिस्कस नहीं किए थे।
नहीं।
वो क्या हुआ, एग्जीक्यूशन हम करते करते स्केल बढ़ गया।
<laughs> हाँ
जो उतना बड़ा स्केल में मैं असिस्टेंट डायरेक्टर का काम भी नहीं किया था, उतना बड़ा सेट था।
हाँ
अभी पैन इंडिया होने के बाद थोड़ा बजट कम लग रहा है, ठीक है, लेकिन मैं उधर कनाडा में कर रहा था उस समय, पहली बार मैं इतना बड़ा बजट में काम कर रहा था भाई, इतना बड़ा स्केल में काम कर रहा था।
करेक्ट, यस, हाँ हंड्रेड परसेंट। हम्म ऑफ कोर्स, हाँ जी।
सो वो डबल से ज़्यादा हो गया बजट।
ओह शिट,
वो बहुत बड़ा प्रेशर था मुझे, मतलब शूट करने समय में।
हाँ
शुरू पहला शेड्यूल में नहीं था वो, सेकंड शेड्यूल प्री क्लाइमैक्स का एक्शन एक्शन सीक्वेंस है ना, वो नाइट रेन इफेक्ट में, वो सीक्वेंस सेवन डेज शूट किए थे हम लोग।
जी जी जी, हाँ, ओ वाह,
प्लान थे और तीन चार दिन में ख़त्म करते करके उधर से निकला हाथ से बजट।
हम्म हम्म
सो बहुत जाते जा रहे, मतलब सेवेंटी फाइव डेज में करेंगे करके स्केड्यूल डाले थे, लेकिन उस समय सबको मालूम थे कि ये सेवेंटी फाइव डेज में नहीं होगा।
हाँ, नहीं होगा,
और सो बेस्ट वार्निंग जो आता था अरविंद से, ये आप ये सेवेंटी फाइव डेज में करते करके प्रोड्यूसर से आप मतलब नहीं पैसा नहीं, आप बोल के आए हैं ये इधर नहीं कर सकते हम लोग करके, यार आ जाओ करो यार, करते हैं करके <laughs> ट्राई करते आ जाओ करके।
हाँ, पैसा ले लिए। हाँ <laughs> हाँ हाँ, करेक्ट करेक्ट, हाँ
हमको कुछ रेस्ट्रिक्शन चाहिए ना, नहीं तो हम लोग हम लोग हंड्रेड डेज शूट करते, सोचा तो हंड्रेड टेन हो जाएगा, सो कम से कम सेवेंटी फाइव डालते, तो नाइन्टी सिक्स में ख़त्म किए।
सही बात है। तो छियानवे में खत्म किए
सो उसके बाद विजय ने, हमारा प्रोड्यूसर ने बताया कि ये फिल्म कम से कम वन ट्वेंटी फाइव डेज चाहिए था, सो उधर भी आप लोग ऐसा शूट किए करके Ninety six days में ख़त्म किए।
जी। हम्म, correct. So basically you are also taking a hit at it कि हाँ ठीक है, it will be fun, देख लेंगे कर लेंगे टाइप्स।
कर लेंगे तो है, और यार नहीं होता है ये ऐसा कुछ डायलॉग नहीं है हमारा, ये कैसे करते हैं वो सब नहीं है, करना है बस।
हाँ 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 हाँ, सही बात है।
तकलीफ हो रहा है, मुश्किल हो रहा है, ये सब इतना डिफिकल्टीज आ रहा है, वो सब बोले तो भाग जाओ इधर से, मत, मत मेरे सेट पे नहीं होना चाहिए आप लोग, ये ये सब भगा देता हूँ मैं।
हाँ, सो कूल, अच्छा सही बात है।